लेकिन जनाब, आपको statistics के बारे में बताया कि डेटा जो है वो statistics के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और statistics की डेफिनेशन जो है वो डेटा के इर्द गिर्द ही घूमती है। लेकिन मसला यहाँ पे आ जाता है कि अगर मैंने हाइट को मेजर करना है तो मेरे पास मैं किस यूनिट में मेजर करूँगा या किस किस तरीके से मैं बताऊँगा कि इसकी हाइट इतनी है। फॉर एग्जांपल मैं अपनी हाइट को कभी सारी ज़िंदगी ये तो नहीं बताता रहूँगा कि मैं छोटे भाई से इतना बड़ा हूँ, ऐसे तो नहीं मैं कह सकता ना। या मैं ये तो नहीं कह सकता मेरा एक कज़न है मैं उससे एक गिठ चार उंगलियां बड़ा हूँ, ठीक है। I can't say that. So I have to know some kind of defined definite numbers और उनके साथ यूनिट्स जो हमारी हाइट और बाकी चीज़ों को मेजर करने के लिए हम बता सकते हैं। अगर मेरा वज़न मैंने मेजर करना है तो अगर मैं पाउंड्स में कहूँगा, पाउंड्स जो होते हैं ना वज़न के, एल बीज जिसे हम बोला जाता है, अगर मैं उसमें लिखता हूँ तो इसका मतलब है कि दुनिया के किसी कोने में मैं बैठा हूँ। अगर मैं किलोग्राम्स में लिखता हूँ so I can have an idea कि मैट्रिक यूनिट्स या इंपीरियल यूनिट्स में से मैं कौन से यूनिट्स यूज़ कर रहा हूँ। So these are kind of information जो हमें बहुत ज़रूरी होती है whenever we are starting with kind of data. अब डेटा को समझने के लिए चार लेवल्स होते हैं डेटा के या स्केल्स होते हैं जिनकी बेस पे हम डेटा को डिवाइड करते हैं। इसके अंदर, इस लेक्चर के अंदर आपको वही बताने वाला हूँ कि वो कौन सी चार चीज़ें हैं। अपनी स्क्रीन में आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। And now we will see कि हमारे पास जो स्केल्स ऑफ मेजरमेंट हैं, जहाँ से हम वेरिएबल्स या नंबर्स को डिफाइन करते हैं या कैटेगराइज करते हैं, वो कितने किस्म के हैं। इन्हें हम बोलते हैं scales of measurement. Scales of measurement, ठीक है। तो इसमें चार किस्म के स्केल हैं और चारों के चारों मैं आपके सामने लिखता हूं। सबसे पहला जो स्केल है, number one is nominal scale. Nominal scale के अंदर वो सारी चीजें आती हैं जो ABC के अंदर लिखी जाती हैं, ठीक है। ABC कैसे, मैं आपको बताता हूं। ABC से मुराद ये है कि मैं यहां पे लिखता हूं फीमेल और मेल। जब मैं ये वाला डेटा कलेक्ट करूंगा तो मैं इसको बोलूंगा कि ये nominal स्केल पे मेजर किया हुआ है, यानी कि नाम दिया हुआ है, नाउन्स हैं। फॉर एग्जांपल मेल फीमेल मैंने यहाँ पे लिख दिया, ये nominal स्केल है। अगर मैं मेल फीमेल की बजाय कुछ और लिखता हूँ, से फॉर एग्जांपल मैं लिखता हूँ एनिमल्स के नेम जो हैं डॉग, कैट एंड मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ बर्ड, तोता, मैना, पैरट एटसेट्रा, ये भी एक नाम है, तो ये भी nominal स्केल पे आएगा, यानी कि हम इससे बोलते हैं कि ये nominal स्केल पे हमने डेटा मेजर किया हुआ है। किसी का नाम आ गया, फॉर एग्जांपल एहसन, शकूर, जवाद, अब्दुल्ला, अमित, ये जो मैंने नाम लिखे हैं, ये अगर आप नामों पे गौर करें तो ये भी तो नाउन्स है ना। इसी वजह से जब हम इस तरीके से डेटा को मेजर करते हैं जिसके अंदर नाम आते हैं, से फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ मेरी क्लास में जितने लोगों का नाम एहसन है वो अपना हैंड रेज करें, मेरी क्लास में जितने लोगों का नाम अब्दुल्ला है वो अपना हैंड रेज करें। तो मतलब ये कि इस नाम के डेटा से रिलेटेड जितनी इन्फॉर्मेशन है वो मैं निकाल रहा हूँ, ठीक है। और इसके लिए अगर आप देखें तो हम नेम्स को बेस बनाते हैं। मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ किसकी बेस पे nominal स्केल जो है हमारा वो चलता है। हम यहाँ पे कह सकते हैं कि nominal स्केल के अंदर नेम्स आते हैं, लेबल्स आएंगे, लेबल्स और क्वालिटीज, ठीक है। इन तीनों चीज़ों में से कुछ भी आ सकता है। क्वालिटीज आएंगी without any quantitative value, no number. यहां पे इसके अंदर कोई भी नंबर नहीं होगा, नो नंबर, हम नंबर नहीं लिख सकते इस स्केल के अंदर। और दूसरी इसकी शर्त यह है कि नंबर नहीं लिख सकते और हम ऑर्डर भी नहीं कर सकते, यानी कि रैंक नहीं कर सकते दो चीज़ों को। फॉर एग्जाम्पल मैं कभी ये नहीं कहूँगा, जैसे ये मेल और फीमेल है, आप में से कोई बता सकता है कि क्या मेल किसी तरीके से फीमेल से ऑर्डर में बड़े हैं या फीमेल मेल से बड़े हैं, समथिंग लाइक दैट। सो ये ऑर्डर हम नहीं बना सकते, इस वजह से रैंकिंग नहीं होगी इसके अंदर, नो रैंकिंग, रैंक नहीं हम करेंगे किसी चीज़ को। यही इसकी खासियत है nominal स्केल की। इसमें आपकी आई का कलर भी आ सकता है, यानी कि कोई भी ना चीज़, आई कलर फॉर एग्जांपल ब्राउन है, ब्लू है, और या आप कह सकते हैं जनाब ब्लैक कलर है, ठीक है। और इसी तरीके से आप ये भी बता सकते हैं हेयर कलर क्या है, या आप कोई भी चीज़ों को यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। और इस पे nominal स्केल के ऊपर जब हम चीज़ों को मेजर कर रहे होते हैं तो इस पे जिस किस्म का स्टैटिस्टिकल एनालिसिस लगते हैं वो भी मैं साथ में लिखता हूँ। यहाँ पे स्टैट जो हम लगाएंगे दैट वुड बी ओनली, या तो आप इसका मॉड ले सकते हैं, अब है क्या इसके बारे में हम पढ़ेंगे, I am just giving you an information. या तो आप इसका मॉड ले सकते हैं या आप इनकी फ्रीक्वेंसी को देख सकते हैं कि कितने लोग मेल हैं कितने फीमेल हैं, ठीक है। या आप जो इसके ऊपर टेस्ट लगा सकते हैं वो काई स्क्वायर इस तरह के और टेस्ट लगा सकते हैं। ये याद रखने की अभी ज़रूरत नहीं है, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि इनका मॉड यानी कि जो रेपिटेटिवली आ रहे हैं या फ्रीक्वेंसी का प्लॉट्स वगैरह बना के स्टैटिस्टिकल एनालिसिस इसका कर सकते हैं, ठीक है। ये होता है जी nominal स्केल। nominal स्केल ये होता है। अब चलते हैं ordinal स्केल पे, जो है हमारी second type. Number two is called ordinal scale.
ordinal स्केल क्या होता है? ordinal स्केल के अंदर आपका nominal स्केल सारा होता है, nominal हर एक चीज आएगी उसकी, लेकिन साथ में एक रैंक आ जाएगा, रैंक और ऑर्डर आ जाएगा। ऑर्डर का क्या मतलब है मैं आपको अभी बताता हूँ। से फॉर एग्जांपल आप कोई भी एक एनालिसिस करने जा रहे हैं और आप डेटा ले रहे हैं कि क्या पाकिस्तान में गर्मी ज़्यादा होती है, क्वेश्चन है क्या पाकिस्तान में गर्मी ज़्यादा होती है, और आपके आंसर्स हैं I agree, I strongly agree, ठीक है, and then I don't agree, ठीक है। और आप ये तीन ऑर्डर रखे हुए हैं कि I agree कि ठीक है होती है, ठीक है, I strongly agree कि वाकई बहुत होती है, और एक दूसरी एक्सट्रीम है I don't agree, मैं एग्री नहीं करता। सो, इस तरह का जो डेटा होता है वो आपका आता है यहाँ पे रैंक ऑर्डर में। सेकंड मैं आपसे पूछ लेता हूँ कि यार आपकी पोजीशन क्या आई थी, मतलब आमना, आमना आपकी पोजीशन क्या थी, ठीक है। सो डेटा मेरे पास कलेक्ट करने के लिए फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड, मैं यहाँ पे भी इसको भी ऐसे लिखता हूँ थर्ड, ठीक है। अब ये जो मैंने तीन पॉइंट्स लिखे हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड, आमना की पोजीशन क्या आई है फर्स्ट, तो मैं आमना का यहाँ पे डेटा ऐड कर दूंगा, बाकी मैं खाली छोड़ दूंगा। फिर मेरे पास जो दूसरा नाम है वो कोई और हो सकता है, फॉर एग्जांपल एहसन आ गया, एहसन आपकी क्या पोजीशन आई है, सो वो उसकी अगर सेकंड है मैं यहाँ पे क्रॉस करके बाकी अपने पास ब्लैंक रख लूँगा। सो ये इस किस्म का डेटा जिसके अंदर मेरे पास तीन कैटेगरीज हैं और तीनों ऑर्डर के अंदर हैं, इसको हम ordinal स्केल बोलते हैं, ठीक है। जब भी आप, जब भी आप ordinal स्केल की बात करते हैं, आपके पास nominal डेटा की तरह का डेटा होगा, यानी कि इंग्लिश में लिखा हुआ डेटा होगा, ठीक है, इंग्लिश में लिखा हुआ डेटा होगा जिसको हम कैटेगोरिकल डेटा बोलते हैं, और उसमें रैंक्स होंगे, ठीक है, रैंक्स, ठीक, यहां तक आपको क्लियर हो गया। अब इसके लिए हम क्या करते हैं, हम डिफरेंट किस्म के टेस्ट यूज़ कर सकते हैं, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर जो हमारे पास डिफरेंट किस्म के टेस्ट हैं ordinal स्केल पे, उसमें सबसे पहला जो स्टैट का टेस्ट है, स्टैट का जो टेस्ट है उसको हम कह देते हैं, फॉर एग्जांपल आप मीडियन चेक कर सकते हैं इसका, ठीक है, आप इसका मॉड भी चेक कर सकते हैं। मॉड के बाद आप Mann Whitney U test and there are many other test जो आप लगा सकते हैं, मैं नाम नहीं लिखूंगा ताकि आप कंफ्यूज ना हो। तो ये हमारे पास दूसरा जो है वो, अ, इक्वे-, अ, टेस्ट आ गया, सॉरी स्केल आ गया। Scales of measurement में पहला हमारे पास है जनाब nominal, दूसरा हमारे पास आ गया ordinal, ठीक है। सो तीसरा हम देखते हैं हमारे पास कौन सा स्केल ऑफ मेजरमेंट है, number three, number three, number three में हमारे पास आ रहा है जनाब इंटरवल स्केल, इंटरवल scale. Interval scale में क्या होगा, we will see that now. Interval scale में पहली चीज तो ये है कि नंबर्स आ जाएंगे, नंबर्स आना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है, नंबर्स आना स्टार्ट हो जाएंगे। दूसरी चीज इसमें यह होगी कि नंबर्स के दरमियान इक्वल डिफरेंस होगा, इक्वल डिफरेंस बिटवीन नंबर्स। मैं भी आपको समझाता हूं ये इक्वल डिफरेंस क्या है। तीसरी चीज जो हमारे पास होगी, not true zero. True zero नहीं इसमें आ सकता। ट्रू ज़ीरो का मतलब है, जैसे मैं आपको बताता हूं कि हमारे पास, मेरे पास कितने पैसे हैं। ज़ीरो का मतलब है कोई नहीं है, जिसको हम ट्रू ज़ीरो कहते हैं, कोई पैसा नहीं है मेरे पास, ज़ीरो अंडा। और जो एब्सोल्यूट ज़ीरो होता है कि टेम्परेचर कितना है, आप कहते हैं ज़ीरो डिग्री, इसका मतलब ये नहीं है कि टेम्परेचर ख़त्म हो गया, इसका मतलब ये है कि टेम्परेचर इस वक्त ज़ीरो पे है, विच काइंड ऑफ गिव्स अस कि आज ठंड ज़्यादा है, और ये माइनस में भी जाएगा, ठीक है। सो नॉट ट्रू ज़ीरो होगा इसके अंदर, एब्सोल्यूट ज़ीरो इसके अंदर आ सकता है। दूसरे को कहते हैं एब्सोल्यूट ज़ीरो, वो आ सकता है, बल्कि लिखने की भी ज़रूरत नहीं है, आपको समझा दिया मैंने। मैं नेक्स्ट पॉइंट पे जाता हूँ डायरेक्टली। तो हम यहाँ पे इसकी एग्जाम्पल ले लेते हैं। हमारे पास जो एग्जाम्पल है, मैंने अभी आपको बताया टेम्परेचर इन डिग्री सेंटीग्रेड या डिग्री फ़ॉरेनहाइट, अगर आप यूएस के अंदर है तो फ़ॉरेनहाइट में आएगा, वरना सेंटीग्रेड में आएगा। तो आप टेम्परेचर को मेजर कर सकते हैं। इसमें एक और चीज़ है, डेट्स जो हैं, टाइम्स, सॉरी डेट्स जो हैं हमारे पास आती हैं कि आज महीने की कितनी डेट है, वो जो है वो भी हमारे पास डेटा जो है इन आ कैलेंडर ईयर वो यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि हमारे पास जब नंबर्स आएँ और उनमें हमारे पास नंबर्स के दरमियान इक्वल डिफरेंस हो, यानी कि 16 डिग्री सेंटीग्रेड, 17 डिग्री सेंटीग्रेड, 18 degree centigrade, something like that, तो हमारे पास इस तरीके से टेम्परेचर आता है। 4 भी आ सकता है, ठीक है। So we can write down temperature, और 1 से 2 जो है इसके दरमियान इक्वल डिफरेंस है, राइट। हम 1.234 डेसिमल वैल्यूज इसमें नहीं लिख सकते, तो इसमें हमने होल नंबर लिखने होते हैं बेसिकली। ओके, अब इसके ऊपर जो टेस्ट लगते हैं, आप कई किस्म के इसके ऊपर टेस्ट एनालिसिस लगा सकते हैं। जो पहला टेस्ट होगा आपका, आप इसमें मीन ले सकते हैं, मीन यानी कि इसका एवरेज, स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट कर सकते हैं जो मैं आपको पढ़ाऊंगा, डोंट वरी। अनोवा इसके ऊपर टेस्ट लगता है इस तरह के नंबर्स पे, और रिग्रेशन के एनालिसिस हो सकते हैं, which we will see in future. मैं इस वजह से साथ साथ बता रहा हूँ ये चीज़ें क्योंकि जो लोग मेरे साथ एडवांस लेवल पे पढ़ चुके हैं ऑलरेडी statistics, उनके लिए रिवाइज करना ईजी हो जाएगा। So this was the third scale called interval scale. अब चलते हैं हम फोर्थ स्केल के ऊपर, which is a ratio scale. Number four scale is ratio scale. अब रेशो के ऊपर क्या होता है, जब भी आप रेशो की बात करते हैं तो ये अगेन न्यूमेरिक है या नंबर है, इसके अंदर आएंगे नंबर आएंगे, ठीक है। इसके साथ नंबर के साथ साथ आप इसमें ट्रू ज़ीरो भी लिख सकते हैं, ठीक है, एडिशन ऑफ ट्रू ज़ीरो भी कर सकते हैं, निकाल भी सकते हैं उसको। और ये मीनिंगफुल ऑपरेशन आप कर सकते हैं, एडिशन कर सकते हैं, सब्ट्रैक्शन कर सकते हैं, मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं, यानी कि सारे के सारे अरिथमेटिक ऑपरेटर्स जो हैं इसके ऊपर आप अप्लाई कर सकते हैं मीनिंगफुल तरीके से, ठीक है। और जो हमारे पास एग्जाम्पल है इसकी, मैंने आपको पहले भी बताई है, जो स्टार्ट में लेक्चर हमने स्टार्ट किया था, हाइट की, वेट, और फिर मैंने बात की इनकम की कर सकते हैं आप कि कितना हाउस होल्ड इनकम है आपकी और डिस्टेंस कितना है वो इसमें आ सकता है। आप इसके अंदर डिफरेंट अदर किस्म के जो हैं वो भी पॉइंट्स लिख सकते हैं। तो यूजुअली इसमें क्या होता है, डेसिमल पॉइंट्स भी जो हैं इसमें आ सकते हैं, डेसिमल कैन ऑल्सो काम। और यहाँ पे रेशो स्केल के अंदर जो मेन स्टैटिस्टिकल एनालिसिस जो हम करते हैं, अगर स्टैट की बात की जाए, so we can do couple of experiments. Obviously mean, median, mode इसमें तीनों आ सकते हैं, मीन भी, मीडियन भी, मॉड भी हम ले सकते हैं इसमें। और जो इसके अलावा अगली चीज़ हम कर सकते हैं, हम स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट कर सकते हैं, एंड देन जियोमेट्रिक मीन भी इसका ले सकते हैं, एंड हार्मोनिक मीन भी, जो हम पढ़ने वाले हैं, don't worry about that, harmonic mean भी, मतलब इसके ऊपर फिर और भी काफ़ी किस्म के जो एनालिसिस है वो हम कर सकते हैं। So we can perform a lot of analysis on this kind of data as well. अब यहाँ पे आपको समझ आ गई होगी कि we have like four kind of scales of measurement. कितनी किस्म के स्केल ऑफ मेजरमेंट है जी हमारे पास? स्केल ऑफ मेजरमेंट हमारे पास कितनी किस्म के? हमारे पास तकरीबन फोर किस्म के स्केल ऑफ मेजरमेंट है, और इनको हम कुछ इस तरीके से भी व्यू कर सकते हैं। मैं अभी आपके सामने लेके आता हूँ। इनको लेवल ऑफ मेजरमेंट्स भी बोला जाता है, जैसे मैंने पहले भी आपको बताया, और इन्हें स्केल ऑफ मेजरमेंट भी बोला जाता है। सो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप इनको किस तरीके से अंडरस्टैंड करते हैं और किस तरीके से इंटरप्रेट करते हैं।
मैं यहाँ पे अभी आपके सामने एक तस्वीर लेके आता हूँ, if I can do that, yes this one. So ये ऑनलाइन मैंने ली है, गूगल इमेजेस में जाके आप ले सकते हैं। हमारे पास इस तरीके से स्केल ऑफ या level of, levels of measurement जो हैं वो चलते हैं, ठीक है। सो जो पहला है हमारे पास nominal है, जिसको नेम्ड वेरिएबल बोला जाता है। ordinal में name plus order, ordered variable आ जाएंगे, ठीक है, नेम भी आएगा और ऑर्डर भी आएगा। इंटरवल में named plus ordered plus proportional interval between variables वो आ जाएगा। एंड then and पे जो रेशो है उसमें प्रोपोर्शनल वेरिएबल के बाद अकोमोडेट एब्सोल्यूट ज़ीरो भी आ जाएगा। सो इसका मतलब है जब आप डेटा कलेक्ट करते हैं, अगर आपके पास सिर्फ नामों का डेटा है तो वो यहाँ पे आएगा, नाम रैंक किए हैं तो आप एक स्टेप ऊपर आ गए, उसके अलावा इंटरवल आ गया तो उसके भी ऊपर आ गए, फिर आगे रेशो आ गया तो आप उससे भी ऊपर एक स्टेप आ जाते हैं। सो हमारे पास जो स्केल ऑफ मेजरमेंट या लेवल ऑफ मेजरमेंट्स हैं वो कुछ इस तरीके से चलते हैं, और इनको आप अच्छे से अगर समझ जाते हैं then actually you can really master different kind of statistical analysis जो इंशाल्लाह आप फ्यूचर के अंदर मेरे साथ करने वाले हैं, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ आ गई है कि स्केल ऑफ मेजरमेंट किस तरीके से होते हैं या लेवल ऑफ मेजरमेंट किस तरीके से हम अंडरस्टैंड करते हैं और इन चार किस्मों के अंदर हम कैसे डेटा को डिवाइड करते हैं। अब आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, डिस्कॉर्ड का चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उस चैनल को ज्वाइन करें और आपने लेवल ऑफ मेजरमेंट्स जो हमारे पास चार मैंने आपको बताए हैं, nominal, ordinal, interval and ratio, इन चार लेवल ऑफ मेजरमेंट्स की एग्जाम्पल्स, यानी कि इसमें कौन-कौन सा डेटा आ सकता है, किस किस्म का डेटा आ सकता है, वो आपने असाइनमेंट के तौर पे वहाँ पे भेजना है डिस्कॉर्ड के अंदर, ठीक है। यहाँ तक होपफुली आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम अगले लेक्चर की तरफ चलते हैं।